नमस्कार, knockingnews.com में आपका स्वागत है, मैं हूँ गिरजेश पसिश, 2024 में इंडिया गठवंधन मोदी को पच्छार सकता है, ये बाते हम रोज सुनते हैं, समझते हैं और ज्यादा तर लोगों का मानना है कि अगर मोदी को हराया जा सकता है, तो सिर्फ मिलकर हराया जा सकता ह लेकिन ये जो मिलकर हराने वाले भाई लोग हैं, इन लोगों का जो रवया है, उसको देखकर लगता है कि ये कभी मिल पाएंगे, इसमें भी शक है, आज की तारिख में इंडिया गठवंधन का नाम, बड़ा अच्छा नाम रखाता है, ऐसा नाम रखाता कि वीजे भी ति मिला गई थी, लेकि मुझे लगता है कि ज़्यादा जो सटीक नाम है, जो इनके उपर फिट बैठता है, वो नाम है फूफा गठवंधन, इसमें सारे फूफे हैं, फूफ़ड हैं, पड़ पंजाबी में कहते हैं, फूफियां हैं, ये सब आपस में इतने ज़्यादा हवा में रहे हैं, कि कभी आप इनकी इन हरकतों को देख लें, तो आपको लगेगा कि भाया, ये तो सारी मोदी जी से मिले हुएं, और ये भी हो सकता है, क्योंकि मैं आपको जो बताता रहा हूं, कई पॉलिटिकल पार्टी को मैंने बी टीम बताया है, और मेरे पास में लोगों के कमेंट आएं, कि भई आप उनको बी टीम करें, ये तो गलत है, लेकिन अब आप देखिए, पूरे पैटर्न दिख रहा है, वो कौन-कौन से लीडर्स हैं, वो कौन-कौन से पॉलिटिशन्स हैं, और वो किस करह से खरमंडल डाल रहा हैं, कहीं मत जाएए, चैनल को सब्स जिसके पास देखें, जिसको देखें, वो एक मुहावरा है, जिसको पूछ उठा वो मादा निकलता है, मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, कि ये, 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 बी टीम लगते हैं, माया बती, नहीं जा सकती, बीजे पी के खिलाफ, सिर्फ ये जो आप लोग कहते हैं कि उनकी फाइलें खुल गी हैं वगरा वगरा नहीं, अनितावी, वो हमेशा उसी की तरफ जुकती हैं, जबकि केसी नात्रे पाठी निवनी की सरकार के रही थी, गलत तरीके से बही मानी करके कोट में मामला उठा वगरा वगरा, इसी तरह से ममताव एनर्जी, मैं कई बार कह चुक हूँ, जो कुर्तों का आदान प्रदान होता है, वो आप सब जानते हैं, और केजरी बाल, अक्सर लोग कहते हैं, अब तो जेल में भी डाल दिया, फिर भी वो ज़्यादा तर काम ऐसे करते हैं, जो उनको मोदी जी को लाप पहुचाने वाले हो, इसी तरह से शिव गठवंदन को मजबूत बनाने में, तो पहले चलते हैं, ताजा ख़बर से, संजय राउत ने 48 में से 23 लोग सवा सीटे मांग ले हैं, फिर एनफ, कम ज़्यादा सीटे मांग सकते हैं, उनको गलत नहीं मान सकते हैं, मतलब एक गठवंदन का उनका मिजाज लगता हैं, उनक सारे गुटों के बीच में समझोता होना है, NCP के चार संसद हैं, शरत पवार के, अब वो तूट गए हैं, तो क्या चार उनको टिकट मिलेंगे, ये सब चीज हैं, लेकिन ये एक फेर डिमांड है, लेकिन आप एक ऐसी हरकत देखी जिससे आप चौक जाएंगे, ख़बर आ भाई, दोखा देके लालु यादव की पाटनी ने तोड़ा और वो बारा विधायकों के साथ लालु यादव के साथ शामिल होने वाले थे और तेजस्वी यादव को मुख्यमंतरी बनाने वाले थे, ऐसी ख़बरे आई थी, कल तक खबरे आ रही थी, वो खंडन कर रहे थ अब ये खबर ये भी हो सकता है कि ये पूरी ही बनाई गई खबर हो और उन्हें अपने पार्टी अध्यक्ष को अटाया वो बहाने से और एक उन्होंने ग्राउंड टून लिया इस गटवंदन से बाहर निकलने का इंडिया गटवंदन से कुछ भी हो सकता है, क्योंकि नि लेकिन अब जो समझ में आ रहा है वो ये आ रहा है कि मान लीजिए उल्टा भी है, लाडू यादो की पार्टी ने धोखा दिया है, तो जिसके साथ आप चुनाव लड़ने जा रहे हो लोकसभा का, उसकी सरकार गिराओगे, तो कैसा गटवंदन करना चाहते हो, 2019 के लिए क क्या सोचा है आपने, क्या सचमुझ मोदी जी को अटाना चाहते हो, ये एक तस्वीर दिखाई देती है, मायावती, पुरी दुनिया मायावती के नाम पे, भाईया मायावती आखरी समर में उट खड़ी होंगी, बीजे पीचे तरस्त हैं, फाइलें खुल जाएंगी, इस जवाब दिया है, और मलूक नायक ने जो बयान दिया है, मायावती की तरफ से वो ये दिया है, कि भाईया, कॉंग्रेस पार्टी ने हमारे दो विदायक तोड़े थे, मंद्रपरदेश में, उसकी सजा तो कॉंग्रेस को दी जाएगी, लेकिन हाँ, अब हम गठबंदन में जा सकते हैं, इंडिया गठबंदन है, येक शर्ट है, शर्ट क्या है, कॉंग्रेस पार्टी प्रधान मंतरी के लिए मायावती का नाम प्रस्तावित करें, क्या ये गठबंदन बनाने वाली बात है, बिकारने वाली बात है, ये फूफी बनी की नहीं, अब इसको पूरा आ आप अभी मैं आगे आओंगा समझाओंगा कि किसकी क्या हैसियत है वैसे भारत में, कितनी सीट मांगने का किसका मुँ है, इसको हम समझेंगे, तो ये हालत है, इसी तरह से ममताब इनर जी, ममताब इनर जी एंडिये का टवंदर में जाती है, बैठक में, और कुरते भेजने जाली जो बाते हैं, वो दिखाई देती है, वो बोलती है कि साब राहुल गांदी की जगे, खड़गे को आप अद्यक्ष पनादेश है, ठीक है, हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ये मांग हो सकती है, कि प्रतान मंतरी कौन हो आपका उम्मीदवार, लेकिन अभी जो 26 तारीक को उनकी एक वहाँ पर सभा थी, उसमें उन्होंने कहा दिया कि बंगाल में ना तो हम कॉंग्रिस से गड़बंदन करेंगे, और ना हम कम्मिनिस्टों से गड़बंदन करेंगे, हम बंगाल में अकेले ही चुनाव लड़ेंगे, यानि जहां पर आप सब के साथ मिल जाएंगे, लेकि नहीं साथ, फैला दिया रायता, सब के अपने नखरें हैं, अब अखले शादव, कुछ लोगों का कहना है कि अखले शादव अपना चुनाव का बदला नेने के तेयार बैठे हुए हैं, दूसरे सब्स, दरमया ने फिरका की भाई, पी-म बनेंगे, तो मैंने आपको बताए दिया कि किस तरह से ललन सिंग को उन्होंने हटा दिया है, अरविंद केजरिवाल, उनको पंजाब में 13 में से 13 सीटे चाहिए लोकसवा की, हम तो सब सीटे चाहिए हमको गटवंदन में, तेदिया बयान उनने, अब आप बताएए कि 13 में से 13 लोकसवा तो है, अब ही इस पूरे गणित के बीच में अगर आप समझें तो ललन सिंगा मैंने आपको बताएए दिया, इन सारी चीजों के बीच में, अब आपको लगेगा कि ये सारे लोग रायता प्रमुख हैं, अब आप एक पहचान करिए, अब इन लोगों के सारे रविये को अ अपनी सीटे क्यों दे, महमताब एनरजी अगर बंगाल में स्टोंग है तो अपनी सीटे क्यों दे, लेकिन आपको ये भी तो समझना पड़ेगा कि कॉंग्रेस पार्टी आपके साथ फोकट में आ जाएगी क्या, बहुत कॉंग्रेस पार्टी एक राष्ट्री पार्टी है उसका अपना प्रिंट है, इंप्रिंट है, तो हम अगर एनलिसिस करें तो भारत में 37.7% वोट दो हजार उननीस में नरेंद्र मोदी की बीजेपी को मिले थे, 37.7% और 19.6% बोट कॉंग्रेस पार्टी को मिले थे, यानि 37% बीजेपी के पास और 19.6% मतलब 20 मान लो, 20% बोट, 38 और 20 मान लो क्योंकि 37.7% हैं, कॉंग्रेस के पास, अब बाकी लोगों का कितना बड़ा साइस था लोग सबाब में इसको आप देखें, DMK के पास में, तो राहुल गांदी के पास तो 20% थे, DMK के पास 2.3% थे, आप अंदाजा लगा लिजे, ममताब एनरजी के पास 4.1% थे, वोट, YSR कॉंग्रेस के पास 2.2-6% थे, उद्दर ठागरे 33 सीट मांग रहे हैं, उनके पास 2% वोट थे, नितीश के पास में, एक दिशमलब 6.6%, एक दिशमलब 6.6% वोट थे, नवीन पैटनाएक के पास 1.6% वोट थे, BSP के पास 3.63% वोट थे, NCP के पास 1.49% वोट थे, समाजबादी पार्टी के पास 2.55% वोट थे, और CPM के पास 1.77% वोट थे, अगर इन सारे लोगों को आप देख लें तो सिर्फ एक ममतब एनरजी को छोड़ दें जिनके बाद 4.1 परसेंट वोट है किसी का भी 4 परसेंट भी वोट नहीं है 3 सारे 3 परसेंट किसी का 2 परसेंट से भी कम है बहुत सारे और ये लोग क्या करें कि 23 परसेंट वाला जो राहूल गांदी है कॉंग्रेस पार्टी है वो सीटें इनके लिए छोड़ दें तो अगर बंगाल के लिए बंगाल वाले को सीट छोड़ देंगे यूपी के लिए यूपी वाले को छोड़ देंगे मायावती तो करें पेम कैंडिडेट बना दो उनको पंजाब केजरीवाल के छोड़ देंगे दिल्ली भी केजरीवाल मांगेंगे फिर तो तो ये गटवंदन हो पाएगा क्या नहीं हो पाएगा तो बात यह कि नखरे किस से कर रहे हैं इस पे ऐधान कर रहा है और इसी सवाल के बीचे पीचे पूरे इंडिया गटवन्दन झिपा हुआ है। किस पे नखरे कर रहे हैं, उनको क्या लगता है, कौन आदमी है मेजबान जिसके कि ये फूफा बने हुए है, भई गटवंदन तो यही लोग बना रहे हैं, क्या यह यह मान के चलने हैं कि कॉंग्रेस पार्टी ही सब कुछ करेगी और हम कॉंग्रेस पार्टी को ब्लैक मेल कर रहा है, और ऐसे फूफा गटवंदन से अच्छा है कि कॉंग्रेस पार्टी अकेले चुनाओं लड़ले, उसके जो वोट शेर बढ़ा है, मत्रदेश में हारने के बावजूद बढ़ा, राजस्तान में हारने के बावजूद उसका वेट शेर बढ़ा, अगर वो थोड़ी के लिए, क्योंकि सरकार मोदी को हटाना, अगर आपको मोदी से डर लगता है, तो बात अलग है, अब ये अलग बात है कि कुछ लोग ऊपर से मोदी से डर जताते हो, अंदर ये अंदर मोदी की साथ उनका प्रेम भाव चलता हो, जैसे मम्तब अब अनरजी को कभी मोदी जी नहीं किया, केजरीबाल की सरकार और उनकी सारी चीजें, हर बार केजरीबाल ने बीजेपी कोई फायदा पहुचा है, कॉंग्रेस को नुक्सान पहुचा क्या, आप देख लिए सारे चुनाओ, गुजरात में जाके लड़ जाती है वोट काटने के लिए, के बल, और वेसी आपने जाए खिए कि मोधी के हाथ में सारा कंट्रोल है और ये इस तरह के फूफा टाइप के लोग उस मोधी से लड़ने जारह है जिसके बारे में लोग कहते हैं, उसका स्पहग्सस है, उस नग्यॉम्धे से लड़ने जारह है जि चैज Рए जा रिवाए जिसके पास एड के जा रहे हैं जिसके पास EDA जिसके पास अडानी है अंबानी है बें तहां पैशा है उससे ऐसे फूपागरी से लड़ लोगे हैं अगर आपको जीतना है तो समर्पन आपको चाहिए होगा जो मुझे कहीं नहीं लगता कि इनके अंदर है हो सकता है कि सीटों के लिए दबाव बनाना समझ में आता है लेकिन इस तरह क्या दबाव कि हम तो अकली लड़ेंगे हमको सारी सीटे दे दो इससे तो चलवे ना हो सकता है कि ये सब लोग अभी पिछ कर रहे हैं बाद में जाके मिल जाएं लेकिन अब समय जादा बचा नहीं है एक सही संदेश जाने के लिए इनको जल्दी काम शुरूर करना पड़ेगा तीन राज्यों के चुनावों के पहले भी ये अलग अलग थे उसका भी इनने नतीजा देखा है नमस्कार चेहंत